दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। Daily करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 18 फरवरी की करंट अफेयर को, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी। दोस्तों, Daily करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर्स को कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है। अगर आप इस वीडियो का नोटिफिकेशन रेगुलर लेना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना। देखिए, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे कल की वीडियो से क्वेश्चन पूछूंगा, जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में बताना होगा। दोस्तों, क्वेश्चन है, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की वुमेन्स क्रिकेट टीम का मेंटोर किसे नियुक्त किया गया है? तो जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की करंट अफेयर को, और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। हाल ही में दुनिया का दूसरा सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहर कौन सा बना है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा मुंबई। देखिए, मुंबई दूसरा सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहर बन गया है, पहले नंबर पर लाहौर है, तो ये भी आप लोग नोट कर लीजिएगा। देखिए, मुंबई से पहले दोस्तों दिल्ली दूसरा सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहर था, ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन आता है, हाल ही में भारत और किस देश ने वीजा छूट पर समझौता किया है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा, बिल्कुल सही दोस्तों, फिजी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, यानी कि B is the right answer. दोस्तों, तीसरा क्वेश्चन आता है, हाल ही में टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में 100 विकेट लेने वाली भारत की पहली गेंदबाज कौन बनी है? तो तीसरे क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल मेरे प्यारे दोस्तों, दीप्ति शर्मा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि B is the right answer. दोस्तों, अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में दो दिवसीय ग्लोबल टेक समिट कहाँ आयोजित होगा? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही, विशाखापट्टनम में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, अगला क्वेश्चन आता है, विकलांगता क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत और किस देश के बीच समझौता हुआ है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा दक्षिण अफ्रीका, भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों, अगर आप लोग इस वीडियो का PDF Download करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप लोग Only Top Study app को डाउनलोड कर लीजिए। Only Top Study app का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। जैसे ही आप डाउनलोड कर लेंगे, 5 स्टार की रेटिंग कर देंगे, तो आपको ये सारी PDF फ्री में मिल जाएगी। जितनी और दूसरी हमारी वीडियोस आती है दोस्तों Only Top Study पर, उनकी PDF भी आपको Only Top Study app से ही मिल जाएगी। जो हमारी पेड PDF है दोस्तों, 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की मास्टर PDF, ये मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ में आप परचेज कर सकते हैं हमारी वेबसाइट या व्हाट्सअप नंबर से।
इस PDF में आपको क्या-क्या मिलता है? History, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK, यानी कि वो सब कुछ चीज़ें मिल जाती है जो एग्जाम में दोस्तों क्रैक करने के लिए रिक्वायरमेंट होती है। तो आप इस PDF को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। हमारी ये तीन क्लासेस होती है दोस्तों, रेगुलर होती है, इनके टाइमिंग नोट कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों छठा क्वेश्चन आता है, केंद्रीय प्रायोजित वाइब्रेट विलेज प्रोग्राम के लिए किसने, आ, कितने करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं? दोस्तों छठे क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा अड़तालीस सौ करोड़, यानी कि आ, मेरे प्यारे दोस्तों तो हाँ अड़तालीस सौ करोड़ यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। तो बिल्कुल सही है, ए यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, भारत के पहले चैट जीपीटी संचालित एआई चैटबॉट लेक्सी को किस फिनटेक कंपनी ने लॉन्च किया है? तो ये नाम भी ध्यान रखिएगा दो, दोस्तों लेक्सी, क्योंकि ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सही दोस्तों वेलोसिटी, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। दोस्तों आठवां क्वेश्चन आता है, विश्व बैंक के प्रमुख कौन हैं जो अपने पाँच साल के कार्यकाल के पूर्व ही पद छोड़ देंगे? <clears throat> सॉरी, तो आठवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल दोस्तों डेविड मलपास, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, भारत के किस टेक स्टार्टअप ने एरो इंडिया दो हज़ार तेईस सौ में सौर संचालित ड्रोन, जिसका नाम दोस्तों सूरज है, का अनावरण किया है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सही है गरुड़ एरोस्पेस, यानी कि option A is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। दोस्तों दसवां क्वेश्चन आता है, हाल ही में बोइंग ने भारत में कहाँ अपना पहला ग्लोबल सपोर्ट सेंटर लॉन्च किया है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा गुरुग्राम में, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, हाल ही में जी ट्वेंटी संस्कृति कार्य समूह की बैठक कहाँ आयोजित होगी? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर क्या रहेगा दोस्तों? खजुराहो। तो ये आपको याद रखना है राहो। तो ये मैंने यहाँ पे लिख दिया, नोट कर लीजिएगा। ठीक है भाई, चलिए अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में भारत अमेरिका संयुक्त अभ्यास का छठा संस्करण कहाँ संपन्न हुआ है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा मेरे प्यारे दोस्तों ये हुआ है चेन्नई में। तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस कंपनी ने दुनिया का पहला सैटेलाइट आधारित two way messaging system launch किया है?
दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सही, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों क्वालकॉम, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा भाई। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्स धर्म गार्जियन का चौथा संस्करण 17 फरवरी से 2 मार्च 2023 तक कहाँ होगा? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ये होगा दोस्तों जापान में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, ओमार्ग्स खांडेस नाम की एक नई भरंग प्रजाति की खोज कहाँ की गई है? ये क्वेश्चन दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, ये क्वेश्चन एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ये दोस्तों खोज हुई है भारत में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने अपने बजट का 18.3% शिक्षा के लिए आवंटित किया है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिहार ने, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने किस राज्य में जल जन अभियान का वर्चुअली उद्घाटन किया है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बिल्कुल ये क्या है दोस्तों वर्चुअली उद्घाटन राजस्थान में, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा भाई। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, यूट्यूब के नए सीईओ बने हैं। मेरे प्यारे दोस्तों इसको भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, ये क्वेश्चन 100% एग्जाम में आएगा। अब जो भी अपकमिंग एग्जाम है जैसे एसएससी एमटीएस आ रहा है तो इनमें जरूर पूछा जाएगा ये क्वेश्चन। इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा दोस्तों नील मोहन, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस जिले ने सर्वश्रेष्ठ जिला पंचायत के लिए स्वराज ट्रॉफी जीती है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा कोल्लम जिले ने। ये दोस्तों केरल का एक जिला है और राइट आंसर डी हो जाएगा 19वें क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में खेलो इंडिया विंटर गेम 2023 में कौन पहले स्थान पर रहा है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा जम्मू कश्मीर, यानी कि बी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। तो ये भी आपको याद रखना है। अब आज का जो हमारा होमवर्क का क्वेश्चन रहेगा दोस्तों, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में सभी को बताना है। फीफा ने वर्ष 2026 में कहाँ पर फीफा विश्व कप आयोजन करने की घोषणा की है? दोस्तों घोषणा पहले ही हो चुकी थी, बट अभी दोबारा से इस चीज़ को कंफर्म किया गया है। तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। इसका जो सही उत्तर होगा वो मैं आपको कल की वीडियो में बता दूंगा।
दोस्तों GK का एक टेस्ट क्वेश्चन हम रखते हैं डेली की क्लास में, तो इसका आंसर बताइएगा भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय हैं। तो फटाफट आंसर करिए कमेंट बॉक्स में, आपको कुछ सेकंड का समय दिया जाता है। दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा 25। तो भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय दोस्तों? 25, ये भी आपको याद रखना है। कल का हमारा होमवर्क का क्वेश्चन था दोस्तों, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बाल कैंसर दिवस कब मनाया गया है? तो राइट आंसर 15 फरवरी हो जाएगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों ये थी हमारी कंप्लीट वीडियो, आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और Only Top Study App को डाउनलोड करके 5 स्टार की रेटिंग करके आप लोग ये PDF फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं करंट अफेयर PDF वाले सेक्शन में जाके। और जो बाकी की जो हमारी क्लासेज होती हैं उनको यूट्यूब फ्री PDF वाले सेक्शन में जाके आप PDF download कर सकते हैं। और जो हमारी मास्टर PDF है दोस्तों 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की, जिसमें कंप्लीट सिलेबस है। अगर आप इस PDF को पढ़ते हैं तो आपको कोई दूसरी बुक या PDF पर डिपेंडेंट रहना नहीं पड़ेगा, इसमें सारी चीज़ें हैं। ये मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ में आप परचेज कर सकते हैं। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। आप हमारी वेबसाइट या व्हाट्सअप नंबर से भी इसको परचेज कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करिए ताकि इन तीनों वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास रेगुलर पहुंचता रहे। और वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर करना मत भूलिए। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना।